आज हम बनाएंगे बची हुई रोटी का बहुत ही टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता, जिसे हम मात्र 10 से 15 मिनट में बना के तैयार करेंगे और वो भी बिल्कुल कम सामग्री के अंदर। ये आप बच्चों को सुबह टिफ़िन बॉक्स में भी दे सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। और ये नाश्ता इतना टेस्टी होता है कि आप बची हुई रोटी का नहीं बल्कि रोटी एक्स्ट्रा बनाकर ये नाश्ता बनाएंगे। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रेखा और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। तो चलिए बची हुई रोटी का बहुत ही टेस्टी और चटपटा सा नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो ये नाश्ता तैयार करने के लिए हमें सबसे पहले बेसन का घोल तैयार करना होगा। तो यहाँ पर मैं डेढ़ कटोरी के लगभग बेसन ले रही हूँ। बेसन को मैंने पहले ही छान लिया था। तो यहाँ कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर एक छोटा चम्मच डालेंगे अजवाइन और एक ही छोटा चम्मच हम पिसा हुआ जीरा डाल रहे हैं। आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे, यानी कि टेस्ट के अनुसार नमक डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच हम लाल मिर्ची पाउडर डाल देंगे और एक छोटा चम्मच ही हम धनिया पाउडर डाल देंगे। तो अब नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए हम यहाँ पर आधा छोटा चम्मच मैंगो पाउडर का यूज़ कर रहे हैं। अगर आपके पास मैंगो पाउडर नहीं है तो आप बाद में नींबू का रस का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मसाले को हम बेसन में एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम यहाँ पर बेसन में थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे। हमें एक साथ ही पानी नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा ही करके डालना है, नहीं तो इसमें गांठें बननी शुरू हो जाएगी। तो ये देखिए, थोड़ा-थोड़ा करके एक अच्छा सा घोल तैयार करना है हमें, ना तो ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला। और देखिए, मसाले आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये लीजिए, हमने यहाँ पर बेसन का घोल तैयार कर लिया है। आप देखिए, इस तरह का घोल हमें तैयार कर लेना है। तो अब हम घोल में थोड़े से धनिए के पत्ते डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब हम बेसन के घोल को ढक दे के साइड में रख देंगे, जिससे कि घोल हमारा अच्छे से फूल सके। तो अब हम नाश्ते का मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने छः से सात उबले हुए आलू ले लिए हैं और इस तरह से इन्हें मैश कर लिया है। बड़े नहीं रखने हैं, एकदम बारीक से कर लेने हैं, या आप इसे कद्दूकस भी कर सकते हैं। तो अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर मैं एक बारीक कटी हुई हरी मिर्ची का यूज़ कर रही हूँ और एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने बारीक काट लिया था। आधा छोटा चम्मच हम इसमें जीरा पाउडर डाल रहे हैं और एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्ची का पाउडर डाल रहे हैं और एक छोटा चम्मच हमने लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं और आधा छोटा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर यूज़ कर रहे हैं और एक छोटा चम्मच हम कद्दूकस की हुई अदरक डाल रहे हैं। आधा छोटा चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर डाल रहे हैं और एक छोटा चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल रहे हैं और टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक आप बाद में भी डाल सकते हैं टेस्ट करके। तो अब हम इसमें थोड़े से हरा धनिया के पत्ते डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक अच्छा सा मसाला तैयार करेंगे, जिससे कि हमारा नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हो जाए।
तो ये लीजिए, सारे मसालों को हमने आलू में अच्छे से मिक्स कर लिया है और हमारा मसाला भी एकदम बनके तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर मैंने छः से सात रोटी का नाश्ता बनाने के लिए मसाला तैयार किया है, मतलब एक रोटी पे एक आलू लगेगा ही। तो रोटी का नाश्ता बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर बची हुई रोटी ले लेनी है। अगर आपके पास रात की रोटी है तो अच्छी बात है, अगर पहले वाली है तो आप उस पर थोड़ा सा पानी लगा के उसे थोड़ा सा गीला कर लीजिए। मेरे पास बची हुई रात की रोटी थी तो ये सॉफ्ट ही है। तो अब यहाँ पर सबसे पहले हमें जो आलू का मसाला तैयार किया था वो वाला इस पर लगा देना है। अच्छे से लगाना है एकदम भर भर के। ये देखिए, मैं चम्मच से नहीं कर पा रही थी तो मैंने यहाँ पर हाथ से ही लगा लिया है। तो ये लीजिए, रोटी पर मैंने मसाला अच्छे से लगा लिया है। तो इसी तरह से हमें सारी बची हुई रोटियों पर मसाला लगा के तैयार रख देना है। उसके बाद हमें नेक्स्ट प्रोसेस करना है। तो सबसे पहले रोटी का नाश्ता बनाने के लिए हमें यहाँ पर एक तवा ले लेना है और उस पर थोड़ा सा घी डालेंगे। घी बिल्कुल भी थोड़ा ही डालना है, आप इसकी जगह ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम मसाला लगी हुई रोटी को तवे पे रख देंगे और गैस की फ्लेम को हमें एकदम लो ही रखना है, नहीं तो हमारा नाश्ता कच्चा रह जाएगा। तो अब यहाँ पर बेसन के घोल में थोड़ा सा मतलब खाने का सोडा डालेंगे और उस पर थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप खाने के सोडे की जगह पर यहाँ पर इनो साल्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये देखिए, हमारा घोल एकदम परफेक्ट बनके तैयार हो चुका है। तो अब हम घोल को थोड़ा-थोड़ा करके रोटी पे फैला देंगे। तो हमें घोल को एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है। और यहाँ पर हमें एक पतली सी इस पे लेयर तैयार करनी है, ज़्यादा मोटी नहीं करनी है, नहीं तो नाश्ता हमारा कच्चा रह जाएगा। तो बेसन के घोल को हमें रोटी पे अच्छे से फैलाना है, तवे पे नहीं फैलाना है। तो अब हम इसे दो मिनट के लिए ढक के पका लेंगे। तो गैस की फ्लेम को एकदम लो ही रखना है, नहीं तो नाश्ता हमारा कच्चा रह जाएगा और जल्दी से पक भी जाएगा। तो ये लीजिए, बेसन ऊपर से हल्का सा ड्राई हो चुका है, तभी इसे हमें पलटना है, जल्दबाजी नहीं करनी है। और ये देखिए, बहुत ही क्रिस्पी सा पीछे से दिख रहा है। तो अब इसे ढक के दो मिनट और पका लेंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं। तो अब हम नाश्ते को पलटेंगे। ये देखिए, बहुत अच्छे से ये सिक चुका है, दोनों साइड से बहुत ही अच्छे से सिका है। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह से बाकी सारी रोटियों का नाश्ता हम तैयार करेंगे। तो इस नाश्ते को सर्व करते टाइम यहाँ पर थोड़ी सी हरे धनिए की चटनी लगा देंगे। इस तरह से पूरी इस पे अच्छे से लगा देंगे। अगर आप हरे धनिए की चटनी पसंद नहीं करते हैं तो आप कोई भी यहाँ पर लाल मिर्ची की चटनी भी डाल सकते हैं। अगर आप मतलब तीखा ही कम खाना चाहते हैं तो सिर्फ टोमेटो केचप भी डाल सकते हैं। तो हरी चटनी हमने लगा दी है। तो अब हम यहाँ पर टोमेटो केचप लगा देंगे। देखिए, टोमेटो केचप लगाएंगे ना, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, क्योंकि हरी चटनी तीखी होती है और टोमेटो केचप मीठा होता है, तो बहुत ही अच्छा चटपटा सा टेस्ट आएगा। अगर ये आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पर आप सिर्फ टोमेटो केचप ही लगाएं तो बच्चों को बहुत ही पसंद आएगा।
तो टमाटो केचप लगाने के बाद हम यहाँ पर थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। देखिए सब्जी आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर थोड़ा सा टमाटर बारीक कटा हुआ डालेंगे। बहुत ही मतलब टेस्ट इतना अच्छा आने वाला है कि आप बाहर का जो फूड खाते हैं ना, मतलब जंक फूड, वो भी भूल जाएंगे। अब हम यहाँ पर थोड़ी सी सेव डाल देंगे। ये जो मतलब पानी पूरी में सेव जो यूज़ की जाती है ना नमकीन, वो वाली ही हम यूज़ कर रहे हैं। तो अब हम यहाँ पर थोड़े से धनिए के पत्ते डाल देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर हरी मिर्ची का भी यूज़ कर सकते हैं, लाल मिर्ची पाउडर, चाट मसाला भी डाल सकते हैं। तो अब हम इस नाश्ते को काट लेंगे और इसे चार भागों में काटेंगे। बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनके तैयार हुआ है। आप चाहे तो इसे टिफ़िन बॉक्स में या फिर छोटी-मोटी कोई भी भूख हो या फिर लंच के टाइम में भी खा सकते हैं। और ये नाश्ता इतना टेस्टी है कि ये पिज़्ज़ा और बर्गर को भी पीछे छोड़ दे, मतलब एकदम देसी पिज़्ज़ा बनके तैयार हो चुका है। बहुत ही टेस्टी है। तो दोस्तों ये बची हुई रोटी का नाश्ता आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और इसी तरह की टेस्टी रेसिपी के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।